Hello viewers, welcome to Kids English Guru channel. आज हम आपको Whatsapp, फेसबुक या कोई भी चैट में यूज़ होने वाले शॉर्ट फॉर्म्स बताएंगे, जिसको आप SMS, chat, text vocabulary भी कह सकते हैं, जो बहुत से लोग समझ नहीं पाते और गलत जवाब दे देते हैं मैसेज का, या फिर सामने वाले से पूछते हैं कि क्या बोला, जिससे आपका इंप्रेशन ख़राब हो जाता है। तो अब टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, आज हम सारे शॉर्ट फॉर्म बताने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है ASAP, जिसका मतलब होता है एज सून एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके। नेक्स्ट है एटीएम। एटीएम को जब कोई चैट में यूज़ करता है, लिखता है, तो उसका मतलब ऑटोमेटिक टेलर मशीन नहीं है, उसका मतलब है एट द मोमेंट, इस समय। फिर है बी फोर, लिखा जाता है बी के साथ फोर, इसका मतलब होता है बिफोर, तो इतना लंबा नहीं लिखते, शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं बी फोर, तो इसका मतलब होता है इससे पहले। नेक्स्ट है B F, boyfriend, short form B F. B T W, B T W ऐसा लग रहा है जैसे बी एम डब्ल्यू की तरीके कोई कार है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब है बाय the way वैसे तो शॉर्ट में बी टी डब्ल्यू लिखा जाता है। फिर आता है एक B R B, be right back, इसी समय वापस आओ। जब कोई आपको लिखता है बी आर बी तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, बी राइट बैक लिख रहा है, मतलब जल्दी वापस आओ। एक होता है सी you, I C you वाला सी यू नहीं है, इसका मतलब है C S double E C U, फिर मिलते हैं। फिर आता है एफ बी, फेसबुक का short form. F Y I, for your information, F Y I का मतलब होता है फॉर your information. जैसे बी एफ होता है वैसे ही जी एफ भी होता है, तो जी एफ का मतलब गर्लफ्रेंड। अब कोई आपको लिखता है एच आर यू, तो आपको मतलब नहीं पता कि इसका मतलब क्या है, तो आप क्या जवाब देंगे, लेकिन इसको एच आर यू का मतलब होता है how are you, तो आप, आप जान गए how are you, तो इसका जवाब आप दे सकते हैं I am fine या जो भी आप दे सकें। एक और होता है I M O, in my opinion, मतलब मेरी राय में। तो कोई लिखता है I am ओ और अपना ओपिनियन, तो आप I am ओ का मतलब जानते नहीं तो आप बोलेंगे पता नहीं क्या लिखा है या शायद गलत लिखा है, तो वो गलत नहीं लिखा है, उसका मतलब होता है इन माई ओपिनियन। अब कुछ लिखते हैं एल एट आर, अब ये क्या हुआ, ये तो आप नहीं समझ पाओगे कि मैथ्स का एट भी है, एल भी है और आर भी है। तो एल एट लेट हो गया, आर लेटर, तो लेटर को लिखते हैं शॉर्ट में एल एट आर। फिर काफ़ी जगह लोग लिखते हैं लॉल, लॉल का मतलब भी नहीं जानते हैं तो लॉल का मतलब मैं बताता हूँ, लाफिंग आउट लाउड। जब बहुत ज़ोर से कोई हंसने की बात होती है तो इंसान लिखता है लॉल, मतलब उसे आपकी बात पर बहुत ज़ोर से हंसी आई। इसी से मिलता जुलता है लमाओ, एल एम एट ओ, जिसका मतलब होता है लाफिंग माई ऐश ऑफ। अभी ओ एम जी लिखते हैं लोग, तो ओ एम जी का मतलब होता है ओ माई गॉड। जब कोई आश्चर्यचकित हो जाता है यानी, तो उस समय वो कहते हैं ओ my God. N P, N P का मतलब no problem. P L S, please, किसी को प्लीज़ लिखना है तो बड़ा नहीं लिखना है, P L S short form में लिख देते हैं तो समझ जाते हैं कि प्लीज़। एस बी वाई, जब किसी को समबडी, समबडी को जब आप शॉर्ट फॉर्म में लिखना होता है तो लिखते हैं एस बी वाई। फिर लिखते हैं एस टी एच, ये समबडी से मिलता है समथिंग। एक होता है टी बी एच, जिसका मतलब होता है टू बी ऑनेस्ट, ईमानदारी से, तो उसको शॉर्ट फॉर्म में कोई लिखते हैं टी बी एच। अब किसी को थैंक्स लिखना होता है तो शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं THX, मतलब मालूम नहीं होगा तो आप समझ नहीं पाओगे लिखा क्या है, तो उसका मतलब होता है थैंक्स। एक लिखते हैं TMI, too much information, जिसका मतलब होता है टू मच इंफॉर्मेशन। एक है TTYL, जब कोई चैट से जा रहा होता है या ख़त्म कर रहा होता है तो वो TTYL लिख के ख़त्म कर देता है, तो सामने वाला समझ नहीं पाता कि क्या कहना क्या चाहता है, कोई इंपॉर्टेंट बात ये क्या है। तो TTYL का मतलब होता है टॉक टू यू लेटर. एक लिखता है डब्ल्यू के एन डी, इसको तो बिल्कुल ही समझ नहीं पाओगे, लेकिन इसका मतलब है वीकेंड। वीकेंड को शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं डब्ल्यू के एन डी। जब कभी कोई ज़्यादा गुस्सा होता है तो लिखता है डब्ल्यू टी एफ, तो उसका मतलब भी आपने समझोगे तो आप बोलोगे पता नहीं क्या बोला है, तो उसका मतलब होता है व्हाट द फक. फिर आता है जोजो, एक्सो एक्सो, तो इसका मतलब होता है हग्स एंड किसेज, या हग्स एंड किसेज का शॉर्ट फॉर्म है। किसी को प्यार से आप हग्स एंड किसेज के बारे में कहना चाहते हो आप जोजो लिख सकते हैं। अब किसी का हैप्पी बर्थडे है, उसको आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखना होता है एच बी डी, या काफ़ी लोग आपको लिखते हैं एच बी डी, तो आप बोलते हो पता नहीं क्या है, आपके बर्थडे पे लिखा आता है एच बी डी, तो आप सोचते हो पता नहीं क्या होगा, तो उसका मतलब होता है हैप्पी बर्थडे। फिर आता है जी एन एट, ये शॉर्ट फॉर्म है गुड नाइट का, G N eight good night, G M good morning. Last है डब्ल्यू ए वाई वे, इसका मतलब वो वाला इंग्लिश वाला वे नहीं है, इसका मतलब व्हाट अबाउट यू, अपने बारे में आपका क्या है, इस तरीके से कोई पूछता है तो W A Y what about you. तो ये थे सारे शॉर्टकट जो कि Whatsapp, फेसबुक या किसी भी चैट में यूज़ होते हैं। इसका मतलब जानना बहुत ज़रूरी है, तभी आप समझ पाएंगे कि सामने से क्या मैसेज आपको दिया है। तो आपको शॉर्टकट बताए गए हैं सारे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स में ताकि वो भी सीख पाएँ। साथ ही हमारे चैनल Kids English Guru को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल पाए आपको सबसे पहले। तब तक के लिए thank you, good bye, visit again.